जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां chanderbadni। मित्रों, chanderbadni bhakti ras channel के माध्यम से मैं पंडित दीपक उपाध्याय देवभूमि उत्तराखंड से आप सभी का पुनः अपने आपके अपने चैनल chanderbadni bhakti ras channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं और मां भगवती आद्य शक्ति से यही कामना करता हूं कि मां भगवती आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें, यही मां भगवती से करबद्ध प्रार्थना करता हूं। तो मित्रों, chanderbadni bhakti ras channel के माध्यम से आपको ज्योतिष संबंधित, ग्रहों संबंधित और राशियों संबंधित, राशिफल संबंधित जो भी जानकारियां हैं समय समय पर अवगत कराई जाती हैं। तो आप लोगों से यही विनती और आग्रह रहता है कि आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग हमारे वीडियो से लाभान्वित हो सकें। आज के वीडियो में जो पहली बार हमसे जुड़ रहे हैं, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आगे आने वाली जानकारी जो है समय समय अनुसार आप तक पहुंच सके। तो आप सभी से यही विनती है कि वीडियो में आप अंतिम तक अवश्य बने रहें। और आज का जो हमारा वीडियो होगा वह होगा tula rashi के जातकों के लिए कि आने वाला जो मार्च का महीना है वह tula rashi के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है। तो tula rashi के जातकों का पारिवारिक जीवन, स्वास्थ्य, करियर, शिक्षा और शुभ रंग, शुभ अंक की बात करेंगे और अंतिम में एक सुंदर सा उपाय भी आपको बताएंगे जिसे करने से आप जो है इस मार्च के महीने को आनंददायक व्यतीत कर सकते हैं। तो वीडियो में आप अंतिम तक अवश्य बने रहें। तो सर्वप्रथम बात करेंगे tula rashi के जातकों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा इस मार्च के महीने में, मार्च 2023 में। तो घर के जितने भी tula rashi के जातक हैं, घर के सदस्यों के साथ धार्मिक यात्रा पर जाने का आपका इस महीने प्लान बन सकता है, जिसमें सभी लोग जो हैं घर के सम्मिलित होंगे। इसमें आपके कंधों पर जो है उत्तरदायित्व आएगा जिसका आपको भली भांति पालन करना होगा। परिवार के लोगों को और अच्छे से जान, जानने के लिए और समझने के लिए आपको यह शुभ अवसर प्राप्त हुआ है, तो इसका आपको भरपूर संयोग और इसका, इसका आपको भरपूर जो है फायदा उठाना है। और सभी के बीच जो है आपसी प्रेम भी इस यात्रा से बढ़ता हुआ दिख रहा है। परिवार के जितने भी लोग हैं, परिवार के जितने भी आपके परिवार के सदस्य हैं, तो परिवार के सदस्यों की जो भी समस्याएं हैं वह आपको पता चलेंगी और उन समस्याओं को सुलझाने का आप सभी लोग प्रयास करेंगे। सभी आपके जो आपका काम है, सभी लोग आपके काम की प्रशंसा भी करेंगे, जिस कारण जो है आपका मन आनंदित रहेगा। माता पिता का आशीर्वाद भी आपके ऊपर बना रहेगा और कुछ परंपराओं को लेकर बड़ों के अपने जो बड़े आपके जो बड़े हैं, परिवार के जो बड़े सदस्य हैं, उन बड़ों के साथ में विरोध का कुछ सामना भी आपको करना पड़ सकता है। जो कुछ ऐसी परंपराएं हैं जिन परंपराओं का निर्वाह करने के लिए आपके घर वाले परिवार वाले बोलेंगे और जिसके कारण आप अपने बड़ों से, अपने परिवार के जो बड़े लोग हैं उनसे कुछ विरोध भी कर सकते हैं।
तो यह आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। बात करेंगे तुला राशि के जातकों का मार्च 2023 के अनुसार व्यापार और नौकरी आपकी कैसे रहेगी। तो व्यापारियों के लिए यह जो तुला राशि के जो जातक व्यापारी हैं, व्यापारियों के लिए यह महीना बहुत ही ऊंच और नीच वाला रहेगा। एकदम से ऊपर और एकदम से आपको नीचे भी गिरना पड़ सकता है, तो ऊंचा और नीच भरा वाला यह महीना रहेगा। कुछ समय के लिए लाभ में भी रहेंगे और कुछ समय आपको घाटा भी उठाना पड़ेगा। हालांकि कुल मिलाकर आप लाभ में भी ही रहेंगे अगर आप जो है समय का सदुपयोग करेंगे और सदुपयोग करते हुए अपना जो है ध्यान बिल्कुल कार्य पे लगा के रखेंगे तो आप जो है कुल मिलाकर के लाभ में ही रहेंगे, लेकिन आय जो है आपकी आवश्यकता अनुसार नहीं हो पाएगी। तो ऐसे में आपको क्या करना है, संयम से काम लेना है, धैर्य से आपको काम करना है और जिससे जो है धैर्य और संयम से अगर कार्य करेंगे तो जो है स्थिति कुछ बेहतर हो सकती है। जो नौकरी करने वाले जातक हैं, तुला राशि के जातक हैं, तो इस महीने जो नौकरी करने वाले जातक हैं उसमें थोड़ा सा आपको आराम मिलेगा नौकरी करने वाले जातकों को, और आप अपना ज्यादातर समय जो है अपनी रुचि के कार्यों में दे पाएंगे। इस दौरान आपके मन में अपना कुछ नया करने का विचार भी आ सकता है और जो भविष्य की दृष्टि से जो है आगे भविष्य की दृष्टि से आपके लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होने वाला है और बहुत ही उत्तम आपके लिए जो है सिद्ध होने वाला है भविष्य में। तो जो अभी आप वर्तमान में अपने मन का कार्य करेंगे, स्वेच्छा से जो कार्य करेंगे, वह आपको आगे लाभ देने वाला है। बात करेंगे तुला राशि के जातकों का मार्च 2023 के अनुसार आपकी शिक्षा और करियर कैसा रहेगा। तो जो विद्यार्थी जातक हैं तुला राशि के, तो विद्यार्थियों को जो है इस महीने थोड़ा सा संभल कर रहने की आवश्यकता है, क्योंकि मित्र जो हैं आपके सरल स्वभाव का लाभ उठाने का प्रयास जरूर करेंगे, इसलिए आपको थोड़ा सा संभल कर रहना है। यदि आप कॉलेज में हैं और किसी चीज में मेहनत की है आपने, तो उसका क्रेडिट जो है आपके मित्र जो है, आपके जो मित्र हैं, दोस्त हैं, वह उसका क्रेडिट लेने की कोशिश कर सकते हैं। तो ऐसे में पहले से ही इस बात को लेकर आपको सावधान रहने की आवश्यकता होगी। यदि अभी स्कूल में है और अपने माता-पिता के साथ में रहते हैं तो उनके द्वारा आपकी पढ़ाई को लेकर कोई ठोस निर्णय लिया जा सकता है। यदि आप पढ़ाई में कम मान, आपका जो है पढ़ाई में कम मन लगता है, आप जो है पढ़ाई कर नहीं पाते हैं और जिसके कारण जो है पढ़ाई आप कर नहीं पाते हैं, तो जो है जिसके कारण आप मन ही मन थोड़ा सा निराश भी रह सकते हैं। संगीत या कला के क्षेत्र में जो पढ़ रहे छात्र हैं वह जो है बहुत ही अच्छा प्रदर्शन करेंगे और जो अन्य क्षेत्रों में है थोड़ा सा उनका मन जो है पढ़ाई से भटकेगा, जिसके कारण उन्हें निराशा भी हाथ लगेगी। तो थोड़ा सा आपको ध्यान देने की जरूरत है। अब बात करेंगे तुला राशि के जातकों का मार्च 2023 के अनुसार प्रेम जीवन आपका कैसा रहेगा, तो इस पे भी थोड़ा सा चर्चा करते हैं। तो तुला राशि के जातकों का इस मार्च के 2023 के महीने में प्रेम जीवन के लिए यह महीना जो है अशुभ संकेत लेकर के आपके लिए आया है। कुछ बातों को लेकर जीवन साथी के साथ अनबन होने की संभावना है और ऐसे में यदि आपने धैर्य से काम नहीं लिया तो स्थिति जो है वह संभलेगी नहीं। बात जो है रिश्ता टूटने तक भी आपकी जा सकती है, जिस कारण समाज और परिवार में बेइज्जती का सामना आपको करना पड़ सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखने की जरूरत है, बेवजह गुस्सा आपको नहीं करना है और थोड़ा सा आपको जो है सतर्क रहने की आवश्यकता होगी। यदि आप सिंगल हैं तुला राशि के जातक, तो किसी अपने के ऊपर आपका दिल आ सकता है, आपकी उनके साथ सकारात्मक बातचीत शुरू होगी और मन ही मन आप उन्हें अपना दिल दे सकते हैं। तो घर में किसी को आपके प्रेम संबंधों के बारे में पता भी चल सकता है। तो यह आपका प्रेम और प्रेम जीवन मार्च के महीने का रहेगा। बात करेंगे तुला राशि के जातकों का मार्च 2023 के अनुसार स्वस्थ जीवन आपका कैसा रहेगा, स्वास्थ्य आपका कैसा रहने वाला है। तो तुला राशि के जितने भी जातक हैं उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा मार्च में, तो घुटनों के दर्द की समस्या आपकी रह सकती है, शुगर जो है वह ज्यादा आपका रह सकता है। तो इस महीने आपको ध्यान रखने की आवश्यकता होगी, क्योंकि उसमें जो है शुगर में अचानक से बढ़ोतरी देखने को आपकी मिल सकती है और जिसके कारण यह समस्या जो है आपकी बढ़ सकती है। यदि पहले से कोई गंभीर बीमारी नहीं है तो भी आपके साथ जो है कोई दुर्घटना घटने की संकेत बन रहे हैं, तो इसलिए थोड़ा सा संभल करके आपको इस महीने रहना होगा। मानसिक रूप से भी किसी तनाव का सामना आपको करना पड़ेगा और इस महीने आपका जो है आपके ऊपर जो है मंगल भारी है और राहु ग्रह की दृष्टि भी अच्छी नहीं है। इससे बचने के लिए शनिवार या मंगलवार के दिन शनि मंदिर या हनुमान मंदिर होकर आपको आना है, भगवान का पूजन करना है, गुड़ और तिल का आपको दान करने की आवश्यकता होगी। बात करेंगे तुला राशि के जातकों के लिए शुभ रंग और शुभ अंक क्या रहेगा इस मार्च 2023 में। तो शुभ अंक होगा आपका सात, शुभ रंग आपका होगा स्लेटी। कुछ बातों का रखना है ध्यान, क्या करना है, प्रतिदिन योगाभ्यास और प्रतिदिन ध्यान करना है, जिससे जो है मानसिक और शारीरिक रूप से आप फिट रहेंगे।
प्रत्येक मंगलवार को या शनिवार को हनुमान चालीसा का आपको पाठ करना है और हनुमान जी या शनि महाराज का आपको पूजन करना है। अब एक सुंदर सी आपको टिप देते हैं कि महीने के दूसरे सप्ताह में प्रेमी या जीवन साथी को उसकी पसंद की कोई चीज आपको खरीद करके देनी है। मन में कोई बात है तो वह भी उनसे आपको कह देनी है। ऐसा करने से स्थिति जो है बिगड़ने के बजाय आपकी संभल जाएगी और दोनों के बीच में जो है आपसी प्रेम भी बढ़ेगा। तो यह आपको करना है। अब एक सुंदर सा उपाय तो क्या करना है, प्रत्येक मंगलवार को और शनिवार को जो है आपको या तो सुंदरकांड का पाठ करना है या तो शनि चालीसा का आपको पाठ करना है और प्रत्येक मंगलवार को गुड़ का दान और प्रत्येक जो है शनिवार को तिल और तेल का दान आपको करना है। यह दान आपको करना है। तो यह अगर आप करेंगे उपाय तो आपका जो है शनि ग्रह शांत होगा, मंगल भी शांत होगा। तो आप यह उपाय जरूर करें। तो आज का वीडियो आपको हमारा कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर अवगत कराएं। वीडियो को अपने इष्ट मित्रों के साथ शेयर जरूर करें। आज के वीडियो के बारे में हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। पुनः नए विषय में आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए जय श्री राधे, हर हर महादेव शंभो।